हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि मेरी आवाज़ क्लियर होगी और आप सभी स्वस्थ और मस्त हैं। आज की क्लास एक वीडियो में एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। आज पढ़ेंगे भाग विधि से वर्गमूल और 11 का बड़के भैया के बारे में जानेंगे। 11 का भाग विधि से जो वर्गमूल आप करते हो, या फिर ऐसे आप कहो कि 11 का वर्गमूल 3.316 होता है, वहीं 12 का 3.464 होता है। बट कैसे? जैसे आपको पता है कि 16 का वर्गमूल 4 होता है, जानते हो? जैसे 16 का वर्गमूल 4 होता है, वैसे 12 का इतना होता है, 11 का इतना होता है। इन सब में ये साथ में भूत पिशाच क्यों लग जाते हैं? इतना लंबा सा क्यों हो जाता है इनका परिवार? क्या ये छोटे नहीं रह पाते? बताता हूं कैसे। देखिए, ये 16 जो है परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। क्या है ये? ये पूर्ण वर्ग संख्या है। जैसे 16 हो गया आपका, ये 9 हो गया, ये 25 हो गया, और उनचास, छत्तीस, चौंसठ, ये सभी क्या हैं? पूर्ण वर्ग संख्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। जबकि ये दो हो गया, तीन हो गया, ये पाँच और ये छः या सात या आठ, ये सभी क्या हैं? ये पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं है। ध्यान रहे, मैं परफेक्ट स्क्वायर नंबर की बात कर रहा हूं, परफेक्ट क्यूब की बात नहीं कर रहा हूं। अगर क्यूब की बात करूंगा तो ये परफेक्ट क्यूब हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो? तो जो नंबर्स तो पूर्ण वर्ग हैं, यानी जो नंबर क्या है, ये परफेक्ट स्क्वायर हैं, इनका वर्गमूल बहुत आसान होता है। इनका वर्गमूल एक पूर्ण संख्या हो जाती है, एक क्या हो जाती है बच्चा, एक होल नंबर हो जाती है, जो कि बहुत इजी प्रोसेस होता है। लेकिन मेन भैया कहते हैं ना, नकुनन चना इनमें चबाना पड़ता है, क्योंकि ये सब ऐसे आसानी से निकलते नहीं है। तो इन्हीं का जुगाड़ मैं बताता हूं आपको, पिछली वीडियो में भी, इसमें भी यही बताऊंगा। आज का हमारा जो सवाल है चच्चा, वो क्या है भैया? वो है कौन सा? वो है बारह। क्या है? बारह। बारह का क्या करेंगे हम? वर्गमूल निकालेंगे। आ, बट कितना निकालेंगे, कहाँ तक निकालेंगे? देखो बारह का वर्गमूल हम दशमलव के तीन अंक तक निकाल दें, आप कहो तो। देखो तीन अंक तक निकालने का क्या मतलब है समझना। मैंने यहाँ पे एक नया काम किया है, ट्वेल्व को लिखने के बाद मैंने ऐसे ऐसे किया है, ऐसे ऐसे। ये लड्डू चचा को काहे यहाँ लाया भैया? हाँ, इनको दादा को काहे यहाँ लाया? ये काहे को इतना बड़ा खचाया? इसका क्या मतलब था? देखो इसका जो वर्गमूल है दशमलव के बाद तीन अंक तक लिखा गया है। कितने अंक तक भैया? तीन अंक तक, ठीक है। इसका भी वर्गमूल दशमलव के तीन अंक तक लिखा गया है। आप कहोगे क्या तीन अंक तक ही सही होता है? देखिए इसकी कोई एक एक्यूरेट वैल्यू, एक फाइनल निश्चित कंफर्म वैल्यू नहीं आती है। क्यों? क्योंकि ये दशमलव में आता है, अगर एक एक पाई पाई मिलाओगे तो ये काफी लंबा हो जाएगा, तो इसलिए एक लगभग में मोटा मोटा लिख देते हैं, समझ रहे हो? जैसे मान लीजिए आपका ब्याह हो रहा है और आपके ब्याह में पैसा खर्चा हो रहा है दस लाख अठारह हजार दो सौ आठ रुपया, हाँ? तो दस लाख अठारह हजार का अगर हिसाब मिल गया, दो सौ आठ रुपया का नहीं हिसाब मिल रहा है इतनी बड़ी शादी में, तब भी कोनो खोपड़ी नहीं पीटता भाई कहाँ चला गया दो सौ आठ रुपया। या मान लो कि दस लाख अठारह हज़ार दो सौ का हिसाब मिल गया, अब आठ रुपए का हिसाब नहीं मिल रहा, कहाँ खर्चा हो गया? तो क्या करोगे उसके लिए? उपवास करोगे, धरने बैठोगे? नहीं ना। क्या है, लगभग मोटा मोटा चीजें हिसाब हो गया, बाकी लोग इग्नोर कर देते हैं। अगर लाखों की बात हो रही तो वहां दस बीस रुपए, सौ दो सौ रुपए इधर उधर हो जाती है ना। तो वैसे क्या है, यहाँ पर एक मोटी वैल्यू हमें जो मेन है वो मिल जाती है, बाकी पॉइंट में हम लगभग में लिख देते हैं, ठीक है। और तीन अंक तक अगर हम लिख देते हैं तो लगभग वो एक्यूरेट माना जाता है, ठीक है, मिनिमम तीन अंक तक। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर दशमलव के बाद तीन जोड़े बना रहे हैं। अगर हमें ये दशमलव के बाद सिर्फ दो अंक तक मान निकालना होता तो हम ऐसे दो जोड़े बनाते, बस ऐसे दो जोड़े, ठीक है। अगर हमें दशमलव के बाद सिर्फ एक अंक तक ही मान चाहिए था तो हम ऐसे एक जोड़े बनाते बस, समझ रहे हो, बस ऐसे ही। अगर हम पांच अंक तक इसका मान चाहें तो फिर इसके आगे दो और जोड़ा बनाएंगे ये, समझ रहे हो। ये है पूरी कहानी। आजा भैया फिर रपट के इनको निकालते हैं, कैसे आएगा देखो, समझते हैं। यहाँ पे लिखा है बारह। अब क्या करेंगे, बारह को एक ऐसी नंबर बताओ मुझे कि जिनका अगर हम स्क्वायर करें तो ट्वेल्व आ जाए या ट्वेल्व के आसपास आए, ट्वेल्व से ज़्यादा ना हो। जैसे देखो दो का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो ये चार आएगा, बड़ा छोटा है बारह से। अगर तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ आएगा, ये भी बारह से छोटा है। बट अगर मैं चार का स्क्वायर करूं तो ये सोलह आएगा, सोलह बारह से ज़्यादा हो जा रहा है। तो ये भाई साहब चार का स्क्वायर तो पॉसिबल नहीं है, तो हम तीन का स्क्वायर ले सकते हैं, यहाँ पर लिखेंगे तीन, ठीक है, ऐसे लाइन खींच देंगे, तीन का तीन में ऐसे गुणा करेंगे ये नौ हो जाएगा, समझना। अब ऊपर भी तीन लिखेंगे, यही जो ऊपर लिखा मैंने यही आंसर है, यहीं पे आंसर कलेक्ट हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना, मैंने इनका गुणा किया एफ ए और नौ आया, यहाँ लिख दिया। अब आगे क्या करना भाई साहब, आगे इनको जोड़ना भी है, हाँ एक पंथ दो काज, इनको जोड़ेंगे, ध्यान रहे यहाँ पे जोड़ के नहीं लिखना है एफ ए, यहाँ पे एफ ए नहीं लिखना, ये गलत है। यहाँ एक जगह छोड़ के जरूर लिखना, इधर साइड बढ़ा के, तो ये तीन तीन कितना हो गया छः, ठीक है। इनको घटा लीजिए, तीन आया, ऊपर से अब एक जोड़ा भैया उतार लो, एक जोड़ा उतार लिया, दशमलव के बाद का जोड़ा उतार लिया, इसलिए हमने क्या किया, ऊपर दशमलव भी टीप दिया। अब देखो क्या करेंगे भाई साहब, समझना। देखो बात अब आगे क्या है कि हमें छह का भाग ले जाना है तीन सौ में, लेकिन ये भाग वो नॉर्मल वाला है नहीं। यहाँ अगर एक बार जाएगा तो इसका मतलब ये होता है, यानी एक बार भाग जाने का मतलब है कि इकसठ आएगा। अगर दो बार भाग जाएगा तो क्या मतलब ये है, दो बार का मतलब दो दूना चार, दो छंग बारह, एक सौ चौबीस आएगा। अब भैया जाएगा कितना बार हो, सवाल ये है मेन, तो जाएगा कितना बार जानते हो, ये जाएगा छः का भाग तुम तीस में आजमा लो कितनी बार जाएगा, छः का भाग तीस में कितनी बार जाएगा, पांच बार जाएगा। तो फिर हम पांच बार इसको ट्राई करेंगे, उससे कम बिल्कुल नहीं। तो पांच बार ट्राई करने का ये मतलब है। पचम पच्चीस हासिल दो, पाँच छंग तीस दो बत्तीस, सीधा सीधा ज्यादा होएगा भैया तो एक कम कर दो, बस यही जुगाड़ है, चार बार जाएगा ये।
देखो ये तो तुम्हें पिछले भी दिखाया था ना इसका आंसर हुआ बारह का, ये चार बार गया ना, अब की बार छह बार जाएगा। लेकिन अगर हमें आंसर ना पता हो तो क्या करते, डायरेक्ट हम चार लिख देते तो तुम समझते कैसे? जब हम इसमें जूझेंगे नहीं तुम्हारे सामने, तुम्हारी जैसे सब एक्टिविटी करेंगे नहीं तो तुम समझोगे कैसे, है ना। चलो अब क्या है, अब इनका मल्टीपल करो, चार चौक सोलह, हाफिल एक, चार छंग चौबीस, एक पच्चीस, ठीक है। अब इनको भैया गुणा तो कर लिया मैंने, अब इनको जोड़िए, चार चार आठ और ये छः अड़सठ, ठीक है। इनको घटा लीजिए इधर से, ये आ गया आपका चार, नौ में से पाँच गया चार, इसमें से एक उधार गया था, ये चौवालीस बचा। अब समझना एक अंक तक तो फाइनल हो गया। अब हम एक दूसर का जोड़ा भी यहाँ उतार लेंगे। अब देखो छः का भाग चौवालीस में कितनी बार जाएगा, आप बताओ जरा सोच के। छः का भाग फोर्टी फोर में कितनी बार जाएगा? आपको पता है सिक्स से जब फोर्टी फोर को डिवाइड करेंगे तो आठ बार नहीं जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, सात बार जाएगा। तो सात बार हम ट्राई करते हैं। देखो सात बार भाग ले जाने का मतलब ये हुआ, यहाँ पे सात और यहाँ पे सात, इतना जानते हो ना, इतना तो जानबे करते हो अगर पहली बार नहीं है तो। तो भाई साहब इनको लिख लो, लिख लो तुम ऐसे, ठीक है। सात बार भाग ले जा रहा हूं मैं, सात सता उनचास, हाफिल आया चार, सात अठे छप्पन, छप्पन चार फाट, हाफिल आया छः, सात छंग बयालीस, बयालीस छः अड़तालीस। देखो बहुत ही ज़्यादा हो गया भाई साहब, ये तो हो गुरु गड़बड़ हो गया यार, ये तो काफ़ी ज़्यादा होएगा, अड़तालीस होएगा, ये चौवालीस है, तो सात बार तो जाएगा नहीं, छः बार जाएगा इसका मतलब। और तुम्हें पता भी है छः बार जाएगा, पीछे उत्तर भी देखे हो, है ना। तो छः छः छत्तीस, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का सिक्स कैरी आया थ्री, सिक्स एट जा कितना होगा फोर्टी एट, फोर्टी एट और थ्री फिफ्टी वन है ना, कैरी आया फाइव, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में फोर ऐड करेंगे forty and one forty one, this is the answer ये। हाँ चलो बढ़िया मस्त जबरदस्त। अब क्या करोगे, अब इनको भाई साहब आप ऐसे गुणा कर लिए थे, इनको जोड़ लो, छः छः बारह, समझना छः छः बारह का दो, हाफिल एक, आठ एक नौ और ये छः, ठीक है। अब इनको आप घटा लो, दस में से छः गया चार, नौ में से एक गया आठ, ठीक है। इसमें से एक उधार गया था, ये बचा है भाई साहब तीन, तीन में से एक गया दो, दो सौ चौरासी। अब देखो मैंने दो उतार लिया है, हाँ यहाँ पे सब जो करना था कर लिया। अब हमें क्या करना है, भाग ले जाना है कितनी बार, एक बार लास्ट और है बस। अब लास्ट वाला नकल कर लेते हैं, काहे अकल लगाए फालतू में। देखो चार बार जाएगा, चार बार ले जाओ बिना कुछ करे, चलो बाकी तुम दिमाग भी लगा सकते हो जैसे मैं अभी तक लगा रहा था। तो दो पहले जोड़वा तो उतार लो ऊपर से, जीरो वाला उतार लिया, चार बार ले जाओ, चार चौका सोलह का छः, हाफिल आया एक, चार दूना आठ एक नौ, चार नवाई छत्तीस, अच्छा हाफिल तीन, चार छंग, चौबीस तीन सत्ताईस। ठीक है, बढ़िया बैठ गया गुरु, एकदम मस्त बैठ गया। अब हमें तीन अंक तक ले जाना था, हमें सिर्फ़ ऊपर के आंसर से मतलब था, नीचे घटाओ, पिटाओ, अपना जो मर्ज़ी वो करो, बात खत्म। नहीं कुछ लोग कहेंगे गड़बड़ कर दिए भैया। घटाए लो अगर तुम्हें नहीं दिक्कत है। घटा लीजिए घटा लीजिए, लास्ट वाला कर दीजिए, नहीं कहेंगे छोड़ दिए। दस में से ये कितना आया आपका? चार, नौ में से नौ गया, ज़ीरो। तेरह में से छः गया, सात। तेरह में से छः गया, सात, और ये आपका ज़ीरो, ठीक है, सात सौ चार आया। इसको चाहे तो जोड़ लो, अपनी इच्छा पूरी कर लो आप, दो नौ और छः। बाकी आंसर आपका वही है जो ऊपर आया था, ठीक है। तो ये क्या हो गया भैया? ये हो गया final and this is the answer की नंबर जो ट्वेल्व है उसका वर्गमूल three point four six four कैसे होता है, ये मैंने आपको करके दिखाया। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। देखिए सीखने के लिए थोड़ा वक्त लग सकता है क्योंकि मैं डिस्क्राइब करता हूँ और मैं पढ़ाता नहीं हूँ, सिखाता हूँ, बार बार आपको बताता हूँ, है ना। कहते नहीं पढ़ाते नहीं सिखाते हैं और जीरो से हीरो बनाते हैं भाई साहब। तो देखो बन गए ना हीरो। कमेंट करो कैसे लगा आपको। बस हो गया, फोटो शूट हो रहा था इतनी देर। वीडियो को लाइक करके जाना, ठीक है।